Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बहुत ही शानदार चीज़ के बारे में। इस एक चीज़ के द्वारा बहुत सारी तकलीफ़ों को दूर किया जाता है। दोस्तों, ये चीज़ तो आपको मालूम है, हमारी बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर वात, पित्त और कफ ये तीनों धातु अगर बैलेंस में रहेंगे तो हमें कोई तकलीफ, कोई समस्या नहीं हो सकती। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रही हूँ जो हमारे शरीर की दो धातुओं को बैलेंस करने का काम करता है, कफ धातु और वात धातु को। यानी ये एक चीज दो धातुओं को बैलेंस कर देती है, क्योंकि इसका नेचर थोड़ा गर्म होता है, लेकिन हम इसका इस्तेमाल बहुत आसानी से कर सकते हैं। जिनको भी सांस की तकलीफ रहती है, जिनको भी खांसी की तकलीफ रहती है, जिनको भी बहुत ज़्यादा कफ बनती है या खाने का कोई टेस्ट नहीं आता, दोस्तों आज का ये नुस्खा उन सभी लोगों के लिए बहुत खास है। इसके अलावा अगर किसी इंसान की मांसपेशियों में दर्द हो रहा है, शरीर के अंदर वायु रोग बढ़ रहा है, वात शरीर में बढ़ रही है, जब वो खाना खाकर रुकते हैं उसके बाद उनके शरीर में कभी कहीं दर्द शुरू हो जाता है, कभी कहीं दर्द शुरू हो जाता है, तो इसका सीधा सा मतलब आप जान लीजिए कि आपके शरीर में खाना खाने के बाद वात धातु ज़्यादा बन जाती है। जो भी आप खाना खाते हैं या फिर तो वो बहुत ज़्यादा वायु बनाता है और आपका शरीर उस वायु को बाहर नहीं निकाल पाता, खाना अच्छे से नहीं पच पाता। दोस्तों, आज का ये नुस्खा बहुत ही खास है जो कि कफ धातु को बैलेंस में करता है, वात धातु को बैलेंस में करता है। दोस्तों, ये साधारण सी चीज है अदरक। दोस्तों, इस अदरक का इस्तेमाल कफ को और वात को बैलेंस करने के लिए मेरी दादी करते थे। दोस्तों, उनको इस वात और कफ के बारे में तो नहीं पता था, लेकिन वो खांसी को दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल करते थे और जब भी उनको कहीं मसल्स पेन या फिर जोड़ों में दर्द होता था तब इसका इस्तेमाल करते थे। तो आज इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कि वो इसका इस्तेमाल करते कैसे थे, वही तरीका आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। उससे पहले थोड़ी सी जानकारी आपको दे दूं कि अगर आपको भूख बिल्कुल नहीं लग रही तो आप अदरक का सेवन खाना खाने से पहले कीजिए। अगर आप वायु दोष को दूर करना चाहते हैं तो खाना खाने के बीच में आपने अदरक का सेवन करना है, और अगर आप खाने को बहुत अच्छे से पचाना चाहते हैं तो आपने अदरक का सेवन बिल्कुल लास्ट में करना है। दोस्तों, इस अदरक का जो स्वभाव होता है, नेचर होता है, वो गर्म होता है। यह शरीर के अंदर थोड़ी गर्मी बढ़ाने का काम करता है। इसके अलावा श्वास संबंधी यानी कि सांस से संबंधित जितने भी रोग हैं उनको दूर करने के लिए ये अदरक बहुत कारगर है। वात और कफ को अगर बढ़ चुका है आपके शरीर में तो उसको बैलेंस कर देती है, कि वात और कफ अगर बिगड़ जाएगा तो सांस लेने में तकलीफ आएगी, जोड़ों में दर्द होगा, इसके अलावा मसल्स पेन होगा जिसे बॉडी पेन कहा जाता है। दोस्तों, एक चीज आपसे पूछना चाहती हूँ, क्या आपको पता है ये वात और जो कफ है ये हमारे शरीर में क्यों बढ़ता है?
उसके पीछे सिर्फ एक ही कारण है, अगर आपका खाना अच्छे से नहीं पच रहा तो आपके शरीर के अंदर कफ धातु भी बढ़ जाएगा और वात धातु भी बढ़ जाएगा, जो सांस लेने में तकलीफ देगा और जोड़ों का दर्द दे देगा। दोस्तों ये अदरक बहुत अच्छा एक डाइजेस्ट सिस्टम को इम्प्रूव करने वाली दवाई कह सकते हैं। तो अब जान लेते हैं दोस्तों हमने इस अदरक का सेवन किस तरीके से करना है ताकि ये दोनों धातु बहुत आराम से बैलेंस में रह सकें। दोस्तों आपने एक कप, नॉर्मल कप होता है ना जिसमें हम चाय पीते हैं, वो एक कप पानी ले लेना है। इसके साथ हमने क्रश की हुई आधा चम्मच, सिर्फ आधा चम्मच क्रश की हुई, जिसे कद्दूकस की हुई अदरक कहते हैं, वो ले लेनी है और इस पानी के अंदर हमने उबाल लेनी है। दोस्तों सिर्फ पाँच से सात मिनट उबालिएगा, पानी थोड़ा सा सूख जाएगा, उसके बाद आपने इसे ढक कर रख देना है। बहुत ही साधारण सा तरीका है, इसको ढक कर रख देंगे तो ये थोड़ा सा पानी भी नॉर्मल हो जाएगा, यानी कि गर्म से थोड़ा कम हो जाएगा। इसके अंदर आपने आधा चम्मच की मात्रा में गुड़ मिक्स कर देना है, उसको थोड़ा सा और ठंडा होने दीजिए। दोस्तों ये गुड़ मिक्स होने के बाद जब ये हल्का सा गुनगुना रह जाए, गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का सा गुनगुना होना चाहिए, तब आपने इसे चाय की तरह एक एक घुट करके पी लेना है। दोस्तों आज के टाइम में लोग इम्यूनिटी इम्यूनिटी करते हैं, हम, हम अपनी इम्यूनिटी को कैसे बढ़ाएं, गले की खराश नहीं होनी चाहिए, गले में दर्द नहीं होना चाहिए, या फिर हम लंग्स को यानी फेफड़ों को मजबूत कैसे करें। दोस्तों ये अदरक का सेवन अगर आप इस तरीके से करते हैं तो ये आपके कफ धातु को बैलेंस करेगी, ये आपकी बॉडी में वात धातु को बैलेंस करेगी, आपका खाया पिया बहुत आसानी से पच जाएगा। इसके अलावा जो मैंने तरीका आपको बताया कि खाना खाने से पहले अदरक का इस्तेमाल कीजिए, खाना खाने के बीच में कीजिए या खाना खाने के लास्ट में कीजिए, फिर आपने अदरक का सेवन कैसे करना है। तो दोस्तों आपने अदरक को छीलकर उसको काट लेना है और उसके ऊपर नींबू लगा लीजिए। बस एक टुकड़ा काटे हुए में से बहुत पतला सा एक टुकड़ा, जो पेन जितना पतला होता है उतना एक टुकड़ा आप खा लीजिए। खाना खाने से पहले खा लेंगे तो आपकी भूख बढ़ जाएगी, बीच में खाएंगे तो वात धातु बैलेंस में हो जाएगा और लास्ट में खाएंगे तो जो भी खाना खाएंगे बहुत आसानी से पच जाएगा। है ना दोस्तों, बहुत साधारण सी चीज। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी यहीं तक थी। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेंबर्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आज के टाइम में किसी को इस चीज़ की ज़रूरत हो। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही साधारण से नुस्खे मिलते रहे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।